नमस्ते दोस्तों, जय माता दी। माता का दरबार सज गया है, सबके घर में जोत जल गई है, ठीक है। अब हम इसी इन नौ दिनों में, नौ दिनों में यूनिवर्स के सारे दरवाजे खुल जाते हैं, देवी देवताओं के घर के सारे दरवाजे खुल जाते हैं, mata raani के घर के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। mata raani हमारे घर में आके विराजमान हो जाती हैं, उनकी जोत जल जाती है हमारे घर में और बहुत ही हर्ष और उल्लास का टाइम आ जाता है, बहुत खुशी होती है अपने अंदर महसूस। इन नौ दिनों में आप ऐसा क्या कर सकते हैं कि आपकी wish आप इन्हीं नौ दिनों में ही वो मैनिफेस्ट हो जाए, इन्हीं नौ दिनों में ही आप इतने अच्छे से कैसे अपनी wish को आप यूनिवर्स में भेज सकते हैं कि वो बिल्कुल कंप्लीट फुलफिल होकर के आपको मिल जाए। ये नौ दिन divine days होते हैं। divine days मतलब सारी positive energies हमारे आसपास घूम रही होती हैं। एंड Law of attraction में एनर्जीज का बहुत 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 बड़ा रोल होता है। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो नौ ये जो नौ दिन हैं, इनको आप, इनमें आप क्या मैनिफेस्टेशन किस तरह से करेंगे कि आपके जितने भी wish हैं वो सारे के सारे पूरे हो जाएं। सबसे पहले इन नौ दिनों का मतलब होता है खुशियाँ, खुशियाँ ही खुशियाँ, जोश ही जोश, ठीक है। अपने अंदर जोश भरिए, पूरा जोश पहले दिन से भर लीजिए। अच्छे अच्छे कलर्स के कपड़े पहनिए, सुंदर लगिए, जोश लेके आइए अपने अंदर। अपने आप को जो wish है आपकी, उस wish को लेके जोश लेके आइए। आप लुंज पुंज आप इधर उधर पड़े हुए हैं अपने घर में, रो रहे हैं या दुखी हो रहे हैं अपने wish को लेकर के कि मैनिफेस्ट नहीं हो रही है, अभी तक नहीं हो रही है, आप वो छोड़ दीजिए, अपने अंदर जोश लेके आओ। आप जोश लेके आओ अपने ड्रीम्स को लेकर के कि वो पूरे होने जा रहे हैं। सबसे पहला काम आपको इस नवरात्रे में करना है, नौ दिनों तक जोश से भरे रहना है। जोश का मतलब है खुश रहना। मैं सबको बार बार कहती हूँ, खुश रहोगे खुशियाँ आएंगी, दुखी रहोगे रोओगे दुखी अट्रैक्ट करोगे। आपको खुशियाँ चाहिए, आपको अपनी wish पूरी करनी है, खुश होके करनी है, ठीक है। लोग लिखते हैं कि वी आर हमारे तो वो जॉय ऑफ वाले टीयर्स निकल गए। क्यों भाई, जॉय में नाच भी सकते हो, म्यूज़िक भी सुन सकते हो, गा भी सकते हो, और भी एक्टिविटी। आंसू ही क्यों निकालने हैं हमेशा, उनको रहने दो ना, अभी रहने दो। नौ दिन तक उनका कोई काम नहीं है आंसुओं को। जो, जोश लेके आओ नौ दिन तक। mata raani बैठी हैं आपके घर में, सबके घरों में जोत जल गई होगी, और जिनके घरों में नहीं भी जली है वहाँ पे भी एनर्जीज पॉजिटिव हैं। ये nine days divine days हैं, सब जगह positive energies का फ्लो है, भरमार फ्लो है। इसको अपने दोनों हाथों से खोल करके ना बटोर लो, समेट लो, याद करो जिसने अरदास लगाई उसकी सारी झोलियां भर गई। तो बस अपनी wish की अरदास, अपनी wish की जो आपको वो मैनिफेस्टेशन वाली टेक्निक्स लगा रहे हो ना, अभी लगाओ, इन नौ दिनों में लगाओ, जोश के साथ लगाओ, पूरे पूरे पॉजिटिव वाइब्रेशंस के साथ लगाओ। पहला तो जोश, दूसरा क्या है, निश्चय। आप एकदम बिल्कुल अपना जो गोल है उसको लेकर के एक एक निश्चित वो कर लो अपने आप को कि मेरे को ये गोल, यही मेरा गोल है, मुझे मुझे इसी को अचीव करना है। लोग क्या कर रहे हैं मेरे पास कि पहले तो लिखते हैं हमें ये प्रॉब्लम है, दो तीन दिन के बाद लिखते हैं कि अब इस ये छोड़ करके हम ये कर सकते हैं। ऐसा मत करो प्लीज़। एक चीज़ मैनिफेस्ट करनी है, एक ही चीज़ के पीछे पहले रहो, उसको ही आप अपना गोल, उसका एम, अपना फोकस उसी पे रखो आप, तभी आप उसको मैनिफेस्ट कर पाओगे। अपने अपने फोकस को आप इधर उधर हर जगह आप बिखेर दोगे ना तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो दूसरा चीज़ है, प्लीज़ अपना निश्चय कर लो कि आपको चाहिए क्या। Okay, and third thing is अपने अंदर बाउंस बैक लेके आओ। जब भी नेगेटिव थॉट आ जाता है, आप लोग लो हो जाते हो, लो फील करने लग जाते हो, नहीं, इन नौ दिनों में ना आपको बाउंस बैक लाना है। कैसे लाओगे आप, क्या कर सकते हो नौ दिनों में? आपके घर में जोत जल रही है, mata raani ki jot लगी हुई है, नहीं लगी हुई है, माता रानी की फोटो है, ठीक है। जिनके घर में जोत लगी है ना, वो तो मतलब समझ लो कि वहां तो माता रानी विराजमान है। आप जाओ, उस जोत को थोड़ी देर निहारो, देखो, आपको उस जोत में जो लौ में जो आग है ना, वो अपने अंदर आग जलानी है और वो जल जाएगी। आप देख लेना, बहुत सुपर्ब तरीके से जलेगी आपकी आग। कोई भी चीज़ की wish है ना, आपको नौकरी चाहिए, सक्सेसफुल होना है, पैसा चाहिए, प्यार चाहिए, किसी भी चीज़ की जो आपकी ख्वाहिश है उसको पहले जलाओ, उसको पहले खूब अच्छे से उसे प्रोवोक करो अपने अंदर, तभी वो आपको इतना जोश में लेके आएगी ना कि आप उसके लिए काम करना शुरू कर दोगे। आप उसके लिए जब मैनिफेस्ट भी करोगे ना, पूरे दिल से करोगे, सवाल ही नहीं है नेगेटिव थॉट आ जाए, कैसे आ जाएगा, आएगा ही नहीं। बस आप उस जोत को आप यूज़ करो, आप जाओ, निहारो, बैठो, उनको देखो, आपको बहुत positive energy वहाँ से मिलेगी, बहुत ज़्यादा positive energy मिलेगी। Okay, now fourth thing is have patience. थोड़ा सा सब्र रखो। ये नहीं है लोग क्या कर रहे हैं, आज मैंने कोई टेक्निक बताई है, दो दिन करने के बाद तीसरे दिन बोलते हैं मैम दो दिन तो कर लिया, अब तीसरे दिन कर रहे हैं और कितने दिन करना है। क्यों पूछ रहे हो कितने दिन करना है? करो ना, आपको चाहिए ना wish कि दो दिन में आपने सेटिस्फाई हो जाना है, बैठ जाना है, चलो मिला नहीं मिला छोड़ो, हटाओ, डंप करो, ठीक है। अगर आप टेक्निक मुझसे पूछ रहे हो, मैं भी आपको बता रही हूँ, या कोई भी आपको टेक्निक्स जो भी बता रहे हैं तो वो आपको आपके फ़ायदे के लिए बता रहे हैं। आप पेशेंस रखो थोड़ा सा, ठीक है। आपने अगर कोई मंजिल तय करी है, सपोज आपको कहीं जाना है, तो आप एकदम से जोश में आके खड़े हो गए, ठीक है, तो क्या आप तुरंत ही पहुंच जाओगे क्या? वो टाइम लगेगा ना ट्रैवल करने में, वो टाइम लगेगा ना उस सफ़र को तय करने में, तो वो टाइम दो, वो पेशेंस दो, थोड़ा सा, थोड़ा सब्र रखो, जोश को कम मत होने दो, अपने स्पेसिफिक रहो अपने गोल पे। सबसे पहले आप अपना निश्चय बना लो कि मुझे चाहिए क्या, ठीक है। And third, have patience, bounce back अपने अंदर हमेशा रखो। जब भी आपको लगे आप लो हो रहे हो, जाओ mata raani ki jot के आगे बैठो, उनकी जोत की एनर्जी अपने अंदर लो, बहुत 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 पावरफुल जोत होती है। उस जोत में जो शक्ति है वो हम सब जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं। आपने हर जगह ज्वाला जी देखा होगा, बिना किसी चीज़ के वहाँ ज्वाला अपने आप जागृत रहती है सारा टाइम। सोचो कि कितनी शक्ति है। इस शक्ति को अगर आप यूज़ करोगे तो आप सोचो आप कहाँ पहुँच सकते हो। प्यार क्या, पैसा क्या, सक्सेस क्या, आप सब कुछ आप अपनी ज़िंदगी में हासिल कर लोगे। आप बस अपने अंदर आप जोश और उल्लास पूरा अच्छे से नौ दिन, बस सिर्फ इस नौ दिन के लिए कह रही हूँ मैं, नहीं कह रही सारा टाइम, नौ दिन की बात है। नौ दिन ना अपने जोश को ख़त्म मत होने देना, कम मत होने देना, जोश में रहो, पूरे जोश में। And try to wear some red clothes. इन नौ दिनों में ना खूब अच्छे से कलरफुल क्लोथ्स पहनो, बहुत बहुत इफेक्टिव होते हैं कलर्स हमारी लाइफ में। मैं कलर्स के लिए भी एक वीडियो बनाऊंगी। आप कलरफुल क्लोथ पहनो और फिर देखो आपको कितना मज़ा आएगा, ठीक है। इन नौ दिनों में बस इतना करो आप लोग, mata raani की जय जयकार करो। यूनिवर्स में चारों तरफ शक्तियां हैं, एनर्जीज अभी बहुत बहुत वाइब्रेंट हैं। आप इन एनर्जीज को अपने मैनिफेस्टेशन में यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अपने लिए कोई गाइड, कोई मेंटोर आप बनाइए, ठीक है, जिसकी बात आप सुन सकें, ठीक है। होता क्या है, जो हमारे दोस्त बोलते हैं ना वो बात हमारे दिमाग में जाती है, जो हमारे माँ बाप बोलते हैं वो दिमाग, वो तो बात हमारे आसपास भी नहीं घूमती, हम तो माँ बाप को उनकी सुनते ही नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। जो हमारे टीचर्स बोलते हैं वो हमारे सर के ऊपर से चली जाती है, ठीक है। जो हमारे गाइड एंड मेंटोर बोलते हैं ना वो बातें हमारे दिल को छूती हैं। तो बस मैं यही कहना चाह रही हूँ, अपने लिए एक गाइड, एक मेंटोर ज़रूर रखें, उसकी बातें आपके दिल को छुएंगी, दिल को छुएंगी तो आप मोटिवेटेड रहोगे, आप उसी की बातों को आप अनुसरण करोगे, आप चलोगे आगे and you will be achieve your goal as well, ठीक है। एंड अब जोश को ख़त्म बिल्कुल नहीं होने देना, कम नहीं होने देना। And just tell me one thing, how is the josh? Thank you so much. Happy Navratri and be blessed always, be happy. सारी positive energies हैं, जल्दी जल्दी यूटिलाइज कर लो सबको, अपनी wish मैनिफेस्ट कर लो। ओके, चलो।